कडाके की सर्दी का प्रकोप उत्तर भारत में कहर मचा रहा है कश्मीर की डल जील का पानी जम गया है दिल्ली और आसपास के लागों समिद समूचे उत्तर भारत में कम कपा देने वाली शीत लहर चल रही है दिल्ली और आसपास के लागों में च्छाए घने कोहरे करन यातायाद विवस्ता चर्मना गई है गुरुवार शुबा दुली एंसियार में घने कोहरे करन आईजी आई एरपोर्ट पर कई उडाने रद करती गई हैं कई जगहों पर विजिबिलिटी जीरो नहजर आई गने कोहरे कासर सड़क के साथ साथ हवाई और रेल यातायाद पर भी पड़ा है दिल्ली के आईजी आई एरपोर्ट पर कई उडाने रद कर दे गई उडानों को रद करते वे स्टैंड बाई कर दिया गया है इसके पहले बुद्वारों को भी पूरे उत्तर भारत में ठंडे लोगों के सामाने जन जीवन को प्रभावित किया यूपी में दो ठंड के चलते चार लोगों की मारे जाने की खबर है वहीं पहाडी राज्यों में हिम्सकलन की खबरे आई है कश्मीर के गुलमर्ग और पहलगाम और हिमाचर प्रदेश का कुछ इस्तानों पर भारी ब्रभवारी हुई कश्मीर में अभी 40 दिवस्तिये चिलाई कला का दौर चल रहा है जिस तोरां ठंड चलम पर होती है के शुक्रवार तोपार के बाद जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा तंगधार रोड पा हिम्सकलन की एक घटना में एक कैप चपेट में आ गई थी SPN 9 Newsroom की रिपोर्ट